नमस्कार, मैं Bhoopendra Pandey हिंदी चैनल में आप सबका हार्दिक स्वागत करता हूं। और अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ ही बेल आइकन को दबाना ना भूलें ताकि मेरे प्रत्येक वीडियो का अपडेट्स आपको मिलते रहें। भारतीय काव्यशास्त्र के अंतर्गत आज हम पढ़ेंगे रीति संप्रदाय। और आज का जो मेरा यह लेक्चर है, यह चाहे आप डिस्क्रिप्टिव टाइप एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, कॉलेजेस एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, या फिर आप ऑब्जेक्टिव टाइप एग्जाम अर्थात कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स की तैयारी कर रहे होंगे, दोनों के लिए समान रूप से उपयोगी होने वाला है। इसलिए शुरू से अंत तक इसे जरूर देखें। चलिए समझने का प्रयास करेंगे कि रीति संप्रदाय क्या है। रीति संप्रदाय के प्रवर्तक आचार्य वामन हैं और इनका समय है आठवीं शताब्दी ईस्वी, ये माने जाते हैं ना, रीति संप्रदाय के प्रवर्तक माने जाते हैं आचार्य वामन। यद्यपि रीति शब्द का काव्यशास्त्र में प्रयोग आचार्य वामन से पहले भी प्राप्त होता है, पर उसका व्यवस्थित स्वरूप और विस्तृत व्याख्या सर्वप्रथम आचार्य वामन ने ही प्रस्तुत की। तो ये रीति शब्द है, इसकी शुरुआत आचार्य वामन ने नहीं की। रीति शब्द का प्रयोग पहले से होता आ रहा था भारतीय काव्यशास्त्र के अंतर्गत, लेकिन इसके इसे एक संप्रदाय के रूप में विकसित करते हुए और एक व्यवस्थित रूप प्रदान करने का जो श्रेय है वह जाता है आचार्य वामन को। अर्थात आचार्य वामन ने रीति को व्यवस्थित स्वरूप प्रदान किया और इसकी विस्तार से व्याख्या की। और रीति शब्द क्या है? ये वास्तव में भारतीय काव्यशास्त्र का शब्द है, संस्कृत का काव्यशास्त्र से आया है, जिसे हम भारतीय काव्यशास्त्र कहते हैं। तो रीति शब्द की उत्पत्ति कैसे हुई है? प्रत्येक शब्द की उत्पत्ति धातु रूप से होती है, है ना। शब्द का जो मूल रूप होता है उसे हम धातु रूप धातु कहते हैं। तो रीति शब्द की उत्पत्ति किससे हुई है? रिंग धातु से हुई है। रीति शब्द की उत्पत्ति रिंग धातु में ऋण प्रत्यय के योग से हुई है, जिसका अर्थ है, इसका अर्थ क्या होता है? रीति का अर्थ मार्ग, पंथ, गति या शैली। इसको हम अंग्रेजी में कहते हैं स्टाइल, है ना। तो रीति शब्द का अर्थ क्या है? मांग, मार्ग, पंथ, गति या शैली इत्यादि। और रीति शब्द कैसे उत्पन्न हुआ है? रिंग धातु में जब हम ऋण प्रत्यय लगा देते हैं तब रीति शब्द उत्पन्न हो जाता है और इसका अर्थ है मार्ग, पंथ, गति या शैली। आचार्य वामन ने रीति को परिभाषित करते हुए कहा है, आचार्य वामन ने अपने ग्रंथ काव्यालंकार सूत्रवृत्ति, यह इनके ग्रंथ का नाम है, परीक्षा में प्रत्येक ये सारी बातें पूछी जाती है। तो आचार्य वामन का ग्रंथ का नाम है काव्यालंकार सूत्रवृत्ति और इन्होंने इसमें रीति को परिभाषित करते हुए कहा है विशिष्ट पद रचना रीति। इसे आपको याद कर लेना है, सभी चीज़ों को समझकर याद करना है। विशिष्ट पद रचना रीति अर्थात विशेष प्रकार की पद रचना को रीति कहते हैं। तो जैसे आपको मालूम है कि जब हम शब्दों को वाक्यों में प्रयोग करते हैं तब वह पद बन जाते हैं और उसी पद को जब व्यवस्थित तरीके से हम कर देते हैं, पद को व्यवस्थित तरीके से जमा देते हैं, इसे ही कहते हैं रीति।
विशिष्ट को स्पष्ट करते हुए वे पुनः कहते हैं विशेषो गुणात्मा। तो विशिष्ट पद रचना को रीति तो कह देते हैं, लेकिन यहाँ विशेष अथवा विशिष्ट शब्द का क्या अर्थ है? उनका कहना है कि यह विशिष्टता कहाँ से आती है? जो पद रचना है उसमें विशिष्टता कहाँ से आती है? तो यह विशिष्टता आती है गुण से आती है, अर्थात काव्य में गुणात्मक पद रचना को रीति कहते हैं। ठीक है, मतलब काव्य में जब हम पदों का प्रयोग इस प्रकार से करते हैं, जो पद विशिष्ट प्रकार का हम उसका प्रयोग करते हैं, और यह विशिष्टता कहाँ से आती है? गुणों से आती है, अर्थात गुणात्मक पद रचना को रीति कहते हैं। गुणात्मकता से उनका अभिप्राय है ओज, प्रसाद, माधुर्य आदि गुणों से है। गुणों से तात्पर्य क्या है? ओज गुण, प्रसाद गुण, माधुर्य गुण आदि, इन काव्य गुणों से है। अब स्टेप बाय स्टेप समझते चलिए, बहुत ही आसान है। यदि इन सभी चीज़ों को हम मिला दें तब क्या कह सकते हैं? उक्त विवेचन के आधार पर रीति की परिभाषा निम्न शब्दों में की जा सकती है। अभी हमने देखा, सबसे पहले हमने क्या देखा? विशिष्ट पद रचना रीति, मतलब विशेष प्रकार की पद रचना को रीति कहते हैं। फिर हमने क्या देखा? विशेषो गुणात्मा, विशेषो गुणात्मा अर्थात यह विशिष्टता कहाँ से आती है? गुण से आती है। अब हम इन दोनों बातों को मिला देते हैं, तब रीति की परिभाषा इन शब्दों में की जा सकती है। प्रसाद, ओज, माधुर्य आदि गुणों से युक्त पद रचना रीति है। तो रीति क्या है? एक ऐसी पद रचना है। रीति क्या है? एक ऐसी पद रचना है जिसमें प्रसाद गुण होता है, ओज गुण होता है और माधुर्य गुण होते हैं। मतलब जिन, जिस हम पदों को इस प्रकार से मिला देते हैं, हम पदों को इस प्रकार से व्यवस्थित कर देते हैं जिसमें प्रसाद गुण भी होता है, ओज गुण भी होता है, माधुर्य गुण होता है इत्यादि, जब काव्य गुण उसमें मिल जाते हैं तब इसे ही क्या कहा जाता है? रीति कहा जाता है। और इसीलिए रीति संप्रदाय को गुण संप्रदाय भी कहा जाता है। रीति संप्रदाय में गुणों का सर्वाधिक महत्व है, इसीलिए रीति संप्रदाय को क्या कहा जाता है? गुण संप्रदाय भी कहा जाता है। इस प्रकार आचार्य वामन ने गुणों को विशेष महत्व दिया। उनके अनुसार गुण काव्य के नित्य धर्म है, जिनकी अनुपस्थिति में काव्य का अस्तित्व असंभव है। अर्थात किसी भी काव्य में जो गुण होते हैं वे परमानेंटली विद्यमान होते हैं। नित्य धर्म मतलब जो परमानेंट होते हैं, अनिवार्य रूप से होते हैं। यदि किसी काव्य में गुण अनुपस्थित हैं या गुण नहीं है तब काव्य का अस्तित्व ही संभव नहीं है। अर्थात काव्य के सृजन के लिए गुणों का होना अनिवार्य है, ये परमानेंट होते हैं। गुणों को काव्य का शोभा कारक धर्म मानते हुए वे लिखते हैं, काव्य शोभायाः कर्तारौ धर्मा गुणा, अर्थात गुण काव्य के शोभा कारक धर्म है।
अर्थात काव्य की शोभा कहाँ से आती है, काव्य की सुंदरता कहाँ से आती है, काव्य में सुंदरता कहाँ से आती है? गुणों से आती है। अर्थात सौंदर्य को जन्म देते हैं ये। काव्य में सौंदर्य को जन्म देने वाले धर्म कौन से क्या, क्या कहलाते हैं? गुण कहलाते हैं। वे तत्व क्या कहलाते हैं जो काव्य के में सौंदर्य का निर्माण करते हैं? वे कहलाते हैं गुण। अतः आचार्य वामन के अनुसार शब्दगत और अर्थगत सौंदर्य से संपन्न पद योजना को रीति कहते हैं। शब्दों को जब हम वाक्यों में अथवा कविता में प्रयोग करते हैं तब वे पद बन जाते हैं। और यदि उन पदों में जब हम ऐसे शब्दों की व्यवस्था इस प्रकार से करते हैं, पदों का इस प्रकार से पदों को हम व्यवस्थित करते हैं कि उनमें शब्दगत सौंदर्य भी विद्यमान हो और अर्थगत सौंदर्य भी विद्यमान हो, ऐसी पद योजना को हम क्या कहते हैं? रीति कहते हैं, स्टाइल कहते हैं, शैली कहते हैं। आप समझ गए होंगे। मतलब जब हम शब्दों को पदों के रूप में व्यवस्थित कर लेते हैं काव्य में और इस प्रकार से व्यवस्थित करते हैं कि उसमें शब्दगत सौंदर्य भी हो और अर्थगत सौंदर्य भी विद्यमान हो, और ऐसी पद योजना को हम कहते हैं रीति कहते हैं। मतलब जो जमाने का जो तरीका है, जो शैली है, जो लिखने का जो स्टाइल है, उसे हम कहते हैं रीति। अलंकार को वे काव्य का अनित्य धर्म मानते हैं, जो काव्य की शोभा को अतिशय करने वाला तत्व है। मतलब अलंकार क्या है, नहीं होंगे तब भी चलेगा, परमानेंटली अलंकार विद्यमान नहीं होते, बस ये अलंकार है कि काव्य शोभा में वृद्धि कर देते हैं। जैसे कोई सुंदर महिला है तो ऑलरेडी सुंदर है, लेकिन यदि हम उसमें थोड़ा सा वो कर देते हैं, क्या पता कुछ ज्वेलरी वगैरह पहना देते हैं तो और सुंदर दिखने लगती है। लेकिन ऐसा नहीं है कि वो ज्वेलरी नहीं पहनेगी तो सुंदर नहीं दिखेगी, आप समझ रहे होंगे। तो सुंदर महिला ऑलरेडी सुंदर है, सुंदरता उसका गुण है कि वह पहले से ही सुंदर है। अब वह ज्वेलरी पहने या ना पहने, यदि पहनेगी तो थोड़ी सी और सुंदरता में वृद्धि हो जाएगी, लेकिन ऐसा नहीं है कि वो अनिवार्य है कि वह ज्वेलरी भी पहने। तो यही है, अलंकार को वे अनित्य धर्म मानते हैं, कोई जरूरी नहीं मानते, है तो भी ठीक है, नहीं है तो भी ठीक है, लेकिन ये शोभा में वृद्धि जरूर कर देते हैं, इनके हिसाब से थोड़ी सी वृद्धि कर देते हैं, लेकिन ऐसा नहीं कि इनके बिना काम ही नहीं चलेगा। दूसरे शब्दों में यह कहा जा सकता है कि आचार्य वामन गुणों की सत्ता को काव्य में अनिवार्य तत्व मानते हैं, किंतु अलंकारों को काव्य का अनिवार्य तत्व नहीं मानते। अब आप समझ गए होंगे कि आचार्य वामन गुणों को ज़्यादा महत्व देते हैं और अलंकार को अनिवार्य तत्व नहीं मानते, उसको ज़्यादा महत्व में नहीं देते हैं। मतलब गुण तो होना अनिवार्य है, किसी भी काव्य के अस्तित्व के लिए गुणों का होना अनिवार्य है और अलंकारों का होना अनिवार्य नहीं है। तो यह जो रीति संप्रदाय है अथवा जो रीति सिद्धांत है वह किस पर आधारित है? गुणों पर आधारित है।
संप्रदाय, सिद्धांत और संप्रदाय में क्या अंतर है? जैसे रीति सिद्धांत का प्रतिपादन कर दिया आचार्य वामन ने, और उनके रास्ते के पर चलने वाले जो अन्य विद्वान हैं, अन्य आचार्य हैं, उन सबसे मिलकर संप्रदाय बन जाता है। तो इस प्रकार आचार्य वामन के अनुसार किसी काव्य में गुणों का होना अनिवार्य है, किंतु अलंकारों का होना अनिवार्य नहीं है। गुण अनिवार्य तत्व है। परंतु आचार्य दंडी क्या कहते हैं? आचार्य दंडी अलंकार को काव्य का शोभा कारक धर्म मानते हैं। लेकिन आचार्य दंडी कहते हैं कि काव्य में सौंदर्य कहाँ से आता है? अलंकारों से आता है, जबकि आचार्य वामन कहते हैं गुणों से आता है। अतः यह कहना उचित होगा कि दंडी जिसे अलंकार कहते हैं, आचार्य वामन उसी तत्व को गुण कहते हैं। है एक ही तत्व, चीज एक ही है, लेकिन आचार्य दंडी क्या कहते हैं? काव्य के शोभाकारक धर्म अथवा तत्व कौन से हैं? अलंकार हैं। और आचार्य वामन क्या कहते हैं? वे कहते हैं कि गुण काव्य के शोभाकारक, शोभाकारक धर्म है। इस प्रकार आचार्य दंडी जिसे अलंकार कहते हैं, उसे ही आचार्य वामन क्या कहते हैं? गुण कहते हैं। और दोनों का एक कार्य क्या है? काव्य में शोभा उत्पन्न करना, सौंदर्य उत्पन्न करना। अब गुणों के भेद, गुणों के कितने कैटेगरी होते हैं? आचार्य वामन के अनुसार गुण दो प्रकार के होते हैं, शब्दगत और दूसरा अर्थगत। शब्दगत गुण वो है जो शब्दों में विद्यमान होता है, शब्द पर आधारित जो गुण होता है वह शब्दगत गुण होता है, और अर्थगत जो अर्थ पर आधारित होता है वह अर्थगत गुण होता है। इनमें से प्रत्येक के अंतर्गत दस-दस गुण होते हैं, जिनके नाम इस प्रकार हैं। शब्दगत के अंतर्गत भी दस गुण होते हैं और अर्थगत के अंतर्गत भी दस गुण होते हैं। वे कौन से दस गुण हैं? ओज गुण, प्रसाद गुण, श्लेष गुण, समता गुण, समाधि गुण, माधुर्य गुण, सौकुमार्य गुण, उदारता गुण, अर्थव्यक्ति गुण और कांति गुण। ठीक है, इस प्रकार आचार्य वामन ने कुल बीस गुण माने हैं। आचार्य वामन के अनुसार गुणों की संख्या कितनी है? बीस है, जिनमें से दस शब्दगत हैं जो शब्द पर आधारित हैं, और दस किस पर आधारित हैं? अर्थ पर आधारित है। लेकिन आचार्य वामन के परवर्ती आचार्यों ने गुणों की संख्या को स्वीकार नहीं किया। आचार्य वामन के बाद जो अन्य आचार्य आए, अन्य आचार्य आए, जो अन्य विद्वान आए, आचार्य वामन के बाद में आने वाले विद्वान आचार्यों ने गुणों की इन संख्या को स्वीकार नहीं किया। आचार्य भोजराज ने कितने गुण बताए? चौबीस गुण बता दिए, या और ज़्यादा बता दिए। आचार्य भोजराज ने चौबीस गुण बताए, जबकि आचार्य मम्मट ने गुणों की संख्या को केवल तीन तक सीमित कर दी। आचार्य मम्मट के अनुसार गुणों की संख्या कितनी है? केवल तीन है, और इनके अंतर्गत आचार्य मम्मट ने केवल माधुर्य गुण, प्रसाद गुण और ओज गुण को ही स्वीकार किया। तो ये आपको ध्यान में रखना है। इसके बाद आचार्य वामन द्वारा बताए हुए इन गुणों में अधिकांश काव्य तत्व निहित हैं। आचार्य वामन ने जो गुण बताए हैं उनमें काव्य के लगभग सभी तत्व विद्यमान हैं। रीति इन गुणों से ही समन्वित है।
जिससे उसका काव्य फलक अत्यंत व्यापक हो गया है। अर्थात जो रीति है किससे मिलकर बनता है? इन्हीं गुणों से मिलकर रीति का निर्माण होता है। इसीलिए उसका काव्य फलक है जो विस्तार, इसका बहुत ज़्यादा विस्तार हो गया है। मतलब रीति सिद्धांत जो है बहुत ज़्यादा विस्तृत सिद्धांत हो गया है। इस व्यापकता के कारण ही आचार्य वामन ने रीति को काव्य की आत्मा मानते हुए कहा है, रीतिरात्मा काव्यस्य, अर्थात काव्य की आत्मा क्या है? रीति है। क्योंकि रीति सिद्धांत अत्यंत व्यापक है, काव्य के लगभग सभी तत्व उसमें विद्यमान हैं। अब आचार्य वामन ने रीति के तीन भेद बत किए हैं। आचार्य वामन ने रीति के कितने भेद किए हैं? तीन भेद। ऊपर हमने जो देखा वह गुणों के भेद है। इसके पहले हमने जो देखा था ना वह गुणों के भेद हैं, और अब रीति के भेद देख रहे हैं हम। आचार्य वामन के ने रीति के तीन भेद किए हैं, और रीति संप्रदाय किस पर आधारित है? रीति सिद्धांत गुणों पर आधारित है। रीति के भेद, आचार्य वामन ने रीति के तीन भेद किए हैं, वैदर्भी रीति, गौड़ी रीति और पांचाली रीति। आइए अब हम इनको समझने का प्रयास करेंगे। वैदर्भी रीति से क्या तात्पर्य है? इसमें माधुर्य व्यंजक वर्णों की योजना की जाती है जो श्रुति मधुर एवं संगीतात्मक होते हैं। वैदर्भी रीति के अंतर्गत जब काव्य लिखा जाता है तब काव्य में बहुत ही मधुर वर्णों का प्रयोग किया जाता है जो सुनने में बहुत ही मधुर होते हैं और संगीतात्मक होते हैं, जिन्हें गाया जा सकता है। ऐसे वर्ण होते हैं, ऐसे अल्फ़ाबेट का प्रयोग किया जाता है। ललित पद योजना के कारण यह श्रृंगार, करुण, हास्य रसों की अभिव्यक्ति में सहायक होती है। ललित पद योजना मतलब बहुत ही मधुर, सरल, सहज होने के कारण ऐसे पदों का इसमें प्रयोग किया जाता है जो बहुत ही सरल हो, सहज हो, मधुर हो, पढ़ने और सुनने में बहुत ही अच्छा लगे। इसीलिए यह श्रृंगार रस, करुण रस और हास्य रसों की रसों की अभिव्यक्ति में यह सहायक होती है वैदर्भी रीति। आचार्य वामन ने इसमें श्लेष गुण, प्रसाद गुण, समता गुण, माधुर्य गुण, सौकुमार्य गुण, अर्थव्यक्ति गुण, उदारता गुण, ओज, कांति और समाधि, इन दस गुणों का समावेश माना है। मतलब ये सभी दस गुण वैदर्भी रीति में शामिल होते हैं। वास्तव में वैदर्भी रीति में दस शब्दगत गुण और दस अर्थगत गुण, इस प्रकार कुल बीस सभी प्रकार के गुण इसमें विद्यमान होते हैं। अर्थात वैदर्भी रीति में सभी प्रकार के गुण विद्यमान होते हैं आचार्य वामन के अनुसार, इसलिए उन्होंने इसे सर्वश्रेष्ठ स्थान प्रदान किया है तीनों रीतियों में। जबकि आचार्य मम्मट ने इसके मूल में केवल माधुर्य गुण को ही स्वीकार किया है। आचार्य मम्मट के अनुसार वैदर्भी रीति के अंतर्गत केवल माधुर्य गुण ही आता है। वैदर्भी रीति से युक्त बिहारी का एक दोहा हम पढ़ेंगे यहाँ पर। वैदर्भी रीति मतलब इसमें मधुरता होती है, है ना, इसमें श्रृंगार रस का प्रयोग किया जाता है। रस श्रृंगार मज्जनु के कंजनु भंजनु then, अंजनु रंजनु हूँ बिना खंजनु गंजनु नैन।
ऐसे एक दो बार पढ़ेंगे तो ये याद हो जाएगा। ऐसे बातों को जब आप वहाँ पर परीक्षा में जब लिख देते हैं तो आपको अंक बहुत अच्छे मिल जाते हैं, इसलिए मैंने इसको ले लिया यहाँ पर, ठीक है। अब गौड़ी रीति क्या होता है? वैदर्भी रीति हमने देखा कि मधुरता और मिठास है वहाँ पर, और वहाँ पर कौन कौन से सारे सभी प्रकार के गुण वहाँ पर आ गए। दस पूरे सभी प्रकार के गुण, दस अर्थगत, दस शब्दगत और दस अर्थगत, सभी प्रकार के गुण वहाँ पर विद्यमान हैं, इसलिए उसे सर्वश्रेष्ठ माना है आचार्य वामन ने। गौड़ी रीति से क्या तात्पर्य आचार्य वामन का? गौड़ी रीति में ओजपूर्ण वर्णों की योजना की जाती है, जैसे वीर रस वगैरह में हम प्रयोग करते हैं। ओजपूर्ण, ओज है जिसमें उल्लास है, उमंग है, वीरता है, प्रयोग किया जाता है। ऐसे में ऐसे वर्णों का प्रयोग किया जाता है। वर्ण मतलब क ख ग घ ङ, ये सब वर्ण। यह ओज और कांति गुणों से युक्त होती है। ये बातें आपको याद रखना है। गौड़ी रीति में, वैदर्भी रीति में सभी गुण आ जाते हैं। दस तो उन्होंने वहाँ काउंट किया, लेकिन वो दस शब्दगत गुण भी होते हैं, दस अर्थगत भी गुण होते हैं, मतलब सभी प्रकार के गुण वहाँ पर आ जाते हैं गौड़ी रीति, वैदर्भी रीति में। और गौड़ी रीति में केवल दो प्रकार के गुण आते हैं, ओज गुण और कांति गुण। और इसमें संयुक्त व्यंजनों का प्रयोग किया जाता है, शत्रग या इत्यादि का। ट वर्ग, ट ठ ड ढ श श आदि वर्णों का बहुलता से प्रयोग होता है। ट वर्ग पता है, ट ठ ड ढ ण, और संयुक्त व्यंजन छ त्र ज्ञ श्र, श त्र ज्ञ श, इसको बोलते हैं संयुक्त व्यंजन, इनका प्रयोग होता है। पद योजना दीर्घ समासों से युक्त होती है, मतलब लंबे लंबे सामासिक शब्दों का प्रयोग किया जाता है पदों के रूप में। परुष वर्णों के कारण यह रीति वीर, विभत्स, रौद्र और भयानक रसों के लिए उपयुक्त मानी जाती है। परुष वर्ण मतलब यही जिसमें थोड़ी सी हमको कर्कशता महसूस होती है, तो इसी के कारण यह इसी के कारण यह गौड़ी रीति किसके लिए उपयुक्त है? वीर रस के लिए, विभत्स रस के लिए, रौद्र रस के लिए, भयानक रस के लिए, इनके लिए यह गौड़ी रीति उपयुक्त मानी जाती है। वीर एवं रौद्र रसों का यह मूल आधार है। ये दो वीर रस या रौद्र रस, इसका यह मूल आधार है। दीर्घ सामासिक पदावली वातावरण को प्रकाशित करती जान पड़ती है, क्योंकि इसमें दीर्घ सामासिक शब्दों का प्रयोग किया जाता है, दीर्घ सामासिक पदों का प्रयोग किया जाता है, इसीलिए जो हमारे सामने एकदम स्पष्ट चित्र हमारे सामने दिखने लगता है, मतलब कोई भी चीज़ बिल्कुल हमारे सामने प्रत्यक्ष रूप से दृष्टिगोचर होने लगती है जब हम गौड़ी रीति से संबंधित काव्य को पढ़ते हैं अथवा सुनते हैं। ठीक है। सौकुमार्य एवं माधुर्य, सौकुमार्य मतलब बहुत ही कोमलता एवं माधुर्य मधुरता का गुणों का अभाव होने के कारण इसे परुषावृत्ति भी कहा जाता है। गौड़ी रीति को क्या कहा जाता है? परुषावृत्ति भी कहा जाता है। गौड़ी रीति का एक उदाहरण द्रष्टव्य है। बोल ही जो जय मुंड मुंड प्रचंड सिर बिनु धावही, खपरनी खंग अलुजी जुज्जई सुभट भटन दहावही। अब देखिए इसमें आपको थोड़ी कर्कशता महसूस हो रही होगी, है ना। वीर रस इस प्रकार की इसमें योजना की गई है, ओज ओज है, ओजस्विता है।
ओज गुण की व्यंजना के सभी उपादान तत्व इस छंद में उपलब्ध हैं। तो ये मैं आपको इसलिए बता दिया हूँ ताकि आपको समझ में आ जाए, और ऐसे कठिन चीज़ों को आप परीक्षा में ना लिखें तो भी चलेगा, कोई दूसरा उदाहरण भी आप अपने हिसाब से लिख सकते हैं। लेकिन मुझे आपको समझाना है, इसलिए मैं इन सारी चीज़ों को यहाँ पर लेके आया हूँ, क्योंकि मेरे जो लेक्चर्स होते हैं पूरा डिटेल में होते हैं, ताकि मेरा लेक्चर अटेंड करने के बाद आपको आपकी तलाश यहाँ पर समाप्त हो जानी चाहिए, आपको कुछ और खोजने ढूंढने की ज़रूरत ना हो। तो मैं मेरा लेक्चर अपने आप में सेल्फ सफिशिएंट रहता है छात्रों के लिए। मेरा नहीं, छात्रों का भी यही मानना है। मैं तो अपनी तरफ से भरसक प्रयास करता ही हूँ कि आपको बेहतर क्वालिटी का कंटेंट उपलब्ध करा पाऊँ, लेकिन मूल्यांकन करने वाले आप लोग हैं, आप लोगों को पढ़ना है, परीक्षा देना है। पांचाली रीति, वैदर्भी रीति में सभी गुण पाए जाते हैं, और जो हमने दूसरा देखा गौड़ी रीति, उसमें ओज और कांति गुण पाए जाते हैं, और पांचाली रीति में माधुर्य और सौकुमार्य गुणों से युक्त शिथिल पद वाली वह रचना जिसमें लघु समासों का प्रयोग किया जाता है। इसमें क्या क्या होता है? माधुर्य और सौकुमार्य गुण पाया जाता है, मधुरता पाई जाती है इसमें। शिथिल पद वाली मतलब बहुत ज़्यादा कॉम्पैक्ट टाइप के इसमें पदों का प्रयोग नहीं किया जाता, सामासिक शब्दावली का। इसमें लघु समासों का प्रयोग किया जाता है, छोटे छोटे सामासिक शब्दों का प्रयोग किया जाता है। इसे यह पांचाली, इसे पांचाली रीति का कहते हैं। यह वैदर्भी और गौड़ी के बीच की रीति है, मतलब वैदर्भी में अलग टाइप का है, गौड़ी अलग टाइप का है, इन दोनों के बीच को बोलते हैं पांचाली रीति है। पद योजना यथासंभव कोमलता लिए रहती है, इसलिए मम्मट ने इसे कोमला वृत्ति कहा है। आचार्य मम्मट इसको क्या कहते हैं? कोमला वृत्ति कहते हैं, क्योंकि इसमें जो पद योजना होती है क्या होती है? कोमलता लिए रहती है। कोमलता और मधुरता इसमें गुण विद्यमान होता है। इसका दूसरा मूल गुण प्रसाद गुण होता है। एक और गुण इसमें पाया जाता है, वह होता है प्रसाद गुण। लेकिन माधुर्य और सौकुमारी ये इसके दो प्रमुख गुण हैं, माधुर्य और सौकुमार्य, लेकिन इसमें प्रसाद गुण भी पाया जाता है। पद्माकर के निम्न छंद में पांचाली रीति है। पांचाली रीति का उदाहरण यहाँ पर है, पद्माकर का छंद है। राति न सुहात न सुहात पर भात आली, जब मन लागी जात काहू निर्मोही सौ। तो यह पद्माकर जी का है। अब आचार्य वामन का अपना क्या ओपिनियन है? आचार्य वामन के अनुसार वैदर्भी रीति में सभी दस गुण रहते हैं। आचार्य वामन के अनुसार वैदर्भी रीति में सभी दस गुण रहते हैं, जबकि गौड़ी रीति में कितने गुण रहते हैं? दो गुण रहते हैं, ओज और कांति। वैदर्भी रीति में सभी दस गुण होते हैं, गौड़ी रीति में केवल दो गुण होते हैं, ओज गुण और कांति विद्यमान होते हैं। और पांचाली रीति में भी केवल दो ही गुण होते हैं, माधुर्य और सौकुमार्य। अरे प्रसाद गुण तो एडिशनल है। इन तीनों रीतियों के भीतर काव्य इस प्रकार समाविष्ट हो जाता है जिस प्रकार रेखाओं के भीतर चित्र। मतलब किसी भी काव्य में जब इन तीनों रीतियों का प्रयोग किया जाता है तो ठीक वैसे ही तो ये तीनों इस प्रकार घुल मिल जाते हैं काव्य में जिस प्रकार रेखाओं के भीतर चित्र। जैसे रेखाओं के माध्यम से चित्र का निर्माण होता है और रेखाओं के भीतर ही चित्र विद्यमान होता है, रेखाओं के माध्यम से जैसे चित्र बन जाता है वैसे ही इन तीन रीतियों के माध्यम से क्या बन जाता है? काव्य बन जाता है।
अब आचार्य वामन ने वैदर्भी रीति को सर्वश्रेष्ठ माना है, क्योंकि इसमें सभी बीसों, यहाँ बीसों से तात्पर्य अर्थगत, दस शब्दगत और दस अर्थगत गुण विद्यमान रहते हैं, इसलिए वह रीति को काव्य की आत्मा स्वीकार करते हैं। अर्थात जितने भी गुणों का उन्होंने उल्लेख किया है वे सभी गुण किसमें होते हैं? वैदर्भी रीति में शामिल होते हैं। इसीलिए आचार्य वामन इसे सर्वश्रेष्ठ मानते हैं तीनों रीतियों में, और इसीलिए वह रीति को काव्य की आत्मा स्वीकार करते हैं। उनका कहना है कि रीति जो है काव्य की आत्मा है। वस्तुतः आचार्य वामन ने वैदर्भी रीति में सभी गुणों का समावेश मानकर और इस प्रकार उसे सर्वगुण संपन्न कहकर बहुत बड़ी भूल की है। यह स्थिति काव्य में असंभव ही है, क्योंकि कोई भी रचना सर्वगुण संपन्न कदापि नहीं हो सकती। आचार्य वामन के रीति सिद्धांत में सबसे बड़ी शिथिलता अथवा कमी यही है। तो इस प्रकार ऐसा कोई भी काव्य नहीं है जिसमें सभी प्रकार के गुण विद्यमान हो और जिसमें कोई कमी अथवा त्रुटि न हो। मतलब इस प्रकार का काव्य लिखा जाना असंभव है और इसीलिए कोई भी रचना सर्वगुण संपन्न नहीं हो सकती। और यही आचार्य वामन के रस जो रीति सिद्धांत है, यही इसकी सबसे बड़ी कमी हो जाती है। परंतु परवर्ती आचार्यों, बाद में होने वाले जो आचार्य हैं, जो बाद में आने वाले जो आचार्य हैं, जैसे आचार्य आनंदवर्धन, आचार्य मम्मट, आचार्य विश्वनाथ, इन्होंने इसी आधार पर आचार्य वामन की मान्यताओं का खंडन किया, क्योंकि कोई भी काव्य सर्वगुण संपन्न नहीं हो सकता। ठीक है, यद्यपि वैदर्भी रीति की श्रेष्ठता उन्होंने भी स्वीकार की, क्योंकि यह करुण और श्रृंगार जैसे सुकोमल रसों के बाह्य रूप का विधान अथवा सृजन करती है, लेकिन इसके बावजूद भी परवर्ती आचार्यों ने भी वैदर्भी रीति की श्रेष्ठता को स्वीकार किया, क्योंकि इसी वैदर्भी रीति, रीति के माध्यम से करुण और श्रृंगार जैसे सुकोमल जो रस हैं इनका सृजन किया जा सकता है, काव्य में इनका सृजन अथवा निर्माण किया जा सकता है। अब रीति का खंडन, आचार्य वामन से बाद के बहुत सारे विद्वान सहमत नहीं थे। पश्चातवर्ती आचार्य जो भी आचार्य उनके समकालीन जो आचार्य थे, उन्होंने रीति सिद्धांत का खंडन किस प्रकार से किया, यह भी हमारे लिए जानना जरूरी है। रीति सिद्धांत का खंडन इसके प्रतिपादन के तुरंत बाद ही प्रारंभ हो गया था। जैसे इन्होंने आचार्य वामन ने रीति सिद्धांत प्रतिपादित किया, उसके बाद से ही इसके विरुद्ध विद्वानों ने, विद्वान आचार्य ने अपने मत, अपने अभिप्राय, अपने विचार व्यक्त करना शुरू कर दिया था। आचार्य वामन के परवर्ती आचार्यों ने आचार्य वामन द्वारा प्रतिपादित रीति सिद्धांत का अनुमोदन एवं अनुकरण नहीं किया। इसे न तो उन्होंने मान्यता दिया और न ही इसका अनुकरण किया। कई आचार्यों ने तो आचार्य वामन का उपहास तक किया है। बाद के आचार्यों ने उनका कई बार मजाक भी उड़ाया है। उदाहरण के लिए आचार्य कुंतक ने क्या, आचार्य कुंतक क्या बोलते हैं? आचार्य कुंतक ने रीति को व्यर्थ बताते हुए लिखा, तदल मनेन निस्सार वस्तु परिमल व्यसनेन, अर्थात अजी हटाओ भी, कौन रीति जैसी निस्सार वस्तु के साथ अपना मगज खपाए। अर्थात जो रीति है, रीति संप्रदाय, रीति सिद्धांत में कुछ भी सार तत्व नहीं है, बेकार की चीज़ है, इसमें अपना दिमाग खपाना बिल्कुल ही बेकार है। इसी प्रकार ध्वनिवादी आचार्य आनंदवर्धन, आचार्य कुंतक तो वक्रोक्ति सिद्धांत के प्रतिपादक हैं, और इसी प्रकार ध्वनिवादी आचार्य, ध्वनि सिद्धांत के प्रतिपादक आचार्य हैं आनंदवर्धन। इन्होंने रीति का उपहास करते हुए लिखा, जो लोग ध्वनि जैसे अवर्णनीय काव्य तत्व को समझ सकने में असमर्थ हैं, उन्हीं लोगों द्वारा काव्यशास्त्रीय जगत में रीतियां चला दी गई हैं। मतलब चूंकि ये ध्वनि सिद्धांत का प्रतिपादन इन्होंने किया था, यह बहुत ज़्यादा वैज्ञानिक सिद्धांत है, तो उनका कहना है कि जो विद्वान ये ध्वनि सिद्धांत को नहीं समझ पा रहे हैं, है ना, और इसको समझने में असमर्थ हैं, ना तो समझ पा रहे हैं और ना ही अवर्णीय जो काव्य तत्व है, बहुत ही महत्वपूर्ण काव्य तत्व है, ऐसे मतलब चीज़ों को समझ नहीं पा रहे हैं, उन्हीं लोगों के द्वारा काव्यशास्त्रीय जगत में रीतियाँ चला दी गई हैं। मतलब एक सिरे से उन्होंने खारिज कर दिया है और नहीं समझ पा रहे हैं जो लोग, ऐसा कहकर उन्होंने उनकी योग्यता पर भी प्रश्न चिन्ह लगा दिया है कि वे नहीं समझ पा रहे हैं उनके ध्वनि सिद्धांत को। तो इस प्रकार उपहास का वातावरण था। रीति का खंडन करने पर भी आचार्यों ने रीति को किसी न किसी रूप में स्वीकार अवश्य किया है। रीति सिद्धांत का भले उन्होंने खंडन कर दिया है, लेकिन इसके बावजूद भी किसी न किसी प्रकार से उन्होंने रीति संप्रदाय को स्वीकार किया है, भले ही उसका नामकरण किसी और रूप में क्यों न किया हो। यहाँ हम कुछ प्रमुख आचार्यों के मत प्रस्तुत कर रहे हैं, देखते हैं। भले ही उन्होंने आचार्य वामन ने जिसे रीति कहा उसे अन्य विद्वानों ने नया नाम दे दिया, लेकिन नया नाम देने से तत्व तो वही रहा। इस प्रकार उन्होंने रीति को तो स्वीकार तो किया, भले ही उसका नाम बदल दिया। आचार्य कुंतक का क्या कहना है? वक्रोक्ति को काव्य का प्राण मानने वाले, वक्रोक्ति सिद्धांत के प्रवर्तक हैं आचार्य कुंतक। तो वक्रोक्ति को काव्य का प्राण मानने वाले आचार्य कुंतक ने रीति को उस अर्थ में स्वीकार नहीं किया जो आचार्य वामन को अभिप्रेत था। आचार्य वामन ने जिस अर्थ में रीति का प्रयोग किया है उस अर्थ में आचार्य कुंतक ने उसे स्वीकार नहीं किया, बल्कि उन्होंने रीति को एक नई दिशा प्रदान की और उसे कवि के स्वभाव से संबद्ध माना। उनका कहना था रीति का संबंध कवि के स्वभाव से है, और उन्होंने रीति के लिए नया नाम सुझा दिया, रीति के लिए नया नाम दे दिया, उन्होंने मार्ग नाम दे दिया। पहला नाम दिया सुकुमार मार्ग। सुकुमार मार्ग मतलब होता है वैदर्भी रीति। वैदर्भी रीति का नाम उन्होंने कर दिया सुकुमार मार्ग। गौड़ी रीति का नाम उन्होंने कर दिया विचित्र मार्ग, और पांचाली रीति का उन्होंने नामकरण कर दिया मध्यम मार्ग। तो रीति को उन्होंने मार्ग करके संबोधित किया और इन सभी रीतियों का नाम बदल दिया। इस प्रकार यह कहना असंगत न होगा कि आचार्य कुंतक भी रीति की उपेक्षा नहीं कर सके, भले ही उन्होंने उसको नया नाम दे दिया, लेकिन इसके बावजूद भी वे रीति की उपेक्षा नहीं कर सके और यत्किंचित रूप में उसके महत्व को भी उन्होंने स्वीकार किया और किसी न किसी रूप में उन्होंने रीति के महत्व को भी स्वीकार किया। वे रीति को मार्ग कहते हैं। आचार्य वामन जिसे रीति कहते हैं, आचार्य कुंतक उसे क्या कहते हैं? मार्ग कहते हैं। और ये तीन अलग अलग नाम दे देते हैं, सुकुमार मार्ग, विचित्र मार्ग और मध्यम मार्ग। दूसरा आचार्य मम्मट का रीति विवेचन क्या है? आचार्य मम्मट काव्य प्रकाश इन्होंने लिखा था। आचार्य मम्मट ने, आचार्य मम्मट ने रीति को वृत्ति का पर्याय मानते हुए उन्होंने रीति शब्द को नया नाम दे दिया। इसे क्या कह दिया उन्होंने? वृत्ति कह दिया। आचार्य मम्मट ने रीति को वृत्ति का पर्याय मानते हुए, समानार्थी मानते हुए इसे वृत्ति अनुप्रास नामक शब्दालंकार के अंतर्गत निरूपित, निरूपित किया। इनका कहना है कि यह जो वृत्ति है, यह वृत्ति अनुप्रास नाम का जो शब्दालंकार है उसके अंतर्गत यह शामिल है। और आचार्य वामन के द्वारा निर्दिष्ट गुणों का निर्ममता पूर्वक इन्होंने खंडन किया। इन्होंने एक सिरे से उसे खारिज कर दिया, अस्वीकार कर दिया। उन्होंने वृत्ति की निम्न परिभाषा दी है। इन्होंने रीति को वृत्ति बोल दिया। और वृत्ति को परिभाषित करते हुए ये कहते हैं, वृत्ति नियत वर्ण गतो रस विषयो व्यापार, अर्थात नित्य वर्णों का रस विषयक व्यापार वृत्ति अथवा रीति है। नियत वर्णों का, नियत वर्णों मतलब कुछ निश्चित वर्ण का प्रयोग करके जिसके माध्यम से रस का जन्म हो, इसे क्या कहा जाता है? यह कार्य कहलाता है वृत्ति। मतलब कुछ निश्चित वर्णों को लेकर जब काव्य का सृजन किया जाता है जिससे हमको रस की अनुभूति होती है, रस प्राप्त होता है, रस का हमको मतलब हम रस को महसूस कर पाते हैं, अनुभव कर पाते हैं, यह प्रक्रिया क्या कहलाती है? रीति कहलाती है, वृत्ति कहलाती है। इनके अनुसार वृत्ति कहलाती है। और इन्होंने तीन वृत्तियों और तीन गुणों को ही स्वीकार किया। इनके अनुसार भी तीन वृत्तियां होती है, इनके अनुसार तीन वृत्तियां होती है और तीन गुण होते हैं। उन्होंने वर्ण गुम्फ को रीति का भेदक तत्व मानते हुए केवल तीन गुणों, वर्ण गुम्फ मतलब वर्णों को सजाना, वर्णों को गुम्फित करना, वर्णों को कलेक्ट करना, और वर्णों को कलेक्ट करके क्या होता है, इसी के आधार पर रीति का उन्होंने विभाजन किया। मतलब वर्णों के कलेक्शन के हिसाब से उन्होंने रीति का भेद किया और तीन गुणों को उन्होंने मान्यता प्रदान की। कौन कौन से गुण को मान्यता प्रदान की? माधुर्य गुण, ओज गुण और प्रसाद गुण। और इन्होंने तीन वृत्तियां स्वीकार की। तीन गुण इन्होंने मान लिया, माधुर्य गुण, ओज गुण, प्रसाद गुण, और इनके अनुसार से तीन वृत्तियां होती है। कौन कौन सी वृत्तियां होती है? उपनागरिका वृत्ति, इन्होंने और नया नाम दे दिया उपनागरिका वृत्ति, जिसे आचार्य वामन ने वैदर्भी रीति कहा है। आचार्य वामन जिसे वैदर्भी रीति कहते हैं, जिसमें सभी गुण विद्यमान होते हैं, उसे ये कहते हैं उपनागरिका वृत्ति। उसे ही मम्मट ने उपनागरिका वृत्ति की संज्ञा प्रदान की है। यह माधुर्य गुण से युक्त होती है। इसमें प्रमुख गुण कौन सा होता है? माधुर्य गुण से युक्त होता है इनके हिसाब से। और श्रृंगार, करुण आदि कोमल रसों का उपकार करती है। और यह किसको, किसके लिए सहायक होती है? उपनागरिका वृत्ति किसको सहायता करती है, किसका निर्माण करती है? श्रृंगार, करुण आदि कोमल रसों का। अब दूसरा परुषा वृत्ति। परुषा वृत्ति तो मम्मट का क्या कहना है आचार्य मम्मट का? ओज गुण के व्यंजक वर्णों से युक्त रचना को मम्मट ने परुषावृत्ति कहा है। इसमें ओज गुण मतलब वीर रस प्रधान होता है, ओज गुण प्रधान होता है, इसे उन्होंने कहा है परुषावृत्ति। सिर्फ नाम बदल दिया है, काम इसका वही है। इसे आचार्य वामन के अनुसार गौड़ी रीति कहा गया है। आचार्य वामन गौड़ी रीति कहते हैं, जिसमें ओज और वीर रस की व्यंजना की जाती है, और इसे आचार्य मम्मट ने परुषावृत्ति कहा है। यह वीर रौद्र आदि कठोर रसों का उपकार करती है। यह वीर रौद्र आदि कठोर रसों के लिए सहायक होती है या उनका निर्माण करती है, सृजन करती है। तीसरा है कोमला वृत्ति। प्रसाद गुण से युक्त रचना को पांचाली रीति या कोमला वृत्ति की संज्ञा प्रदान की गई है। तो इनके हिसाब से, आचार्य मम्मट के हिसाब से प्रसाद गुण से युक्त जो रचना होती है उसे इन्होंने कोमला वृत्ति का नाम दिया गया है, जिसे आचार्य वामन पांचाली रीति कहते हैं। इसके बाद आचार्य विश्वनाथ का क्या कहना है? आचार्य विश्वनाथ द्वारा किया गया रीति विवेचन साहित्य दर्पण, इनके ग्रंथ का नाम है साहित्य दर्पण के रचयिता आचार्य विश्वनाथ ने रीति को पद संघटना का नाम दिया है। आचार्य विश्वनाथ ने रीति को पद संघटना का नाम दिया है, पर उसे काव्य की आत्मा स्वीकार नहीं किया है। पद संघटना मतलब कंपोज करना, पदों को इकट्ठा करना, कलेक्ट करके उसको जमाना। तो इन्होंने रीति को क्या कहा है? पद संघटना, कलेक्शन ऑफ टर्म्स, पर उसे काव्य की आत्मा स्वीकार नहीं किया है। इसके बावजूद भी उनका कहना है कि यह काव्य की आत्मा नहीं है। आचार्य रुद्रट, आचार्य रुद्रट का क्या योगदान है? आचार्य रुद्रट का रीति विवेचन, इनके अनुसार रीतियों की संख्या चार है। पहले तीन ही रीतियां मानी जाती थी, इन्होंने एक नई रीति जोड़ दी, लाटी। तो इनके अनुसार रीति कितने प्रकार के होते हैं? चार होते हैं। वैदर्भी रीति, गौड़ी रीति, पांचाली रीति और लाठी, या लटिया, लाटिया भी बोलते हैं इसको, लटिया या लाटिया जो भी है। पांचवा आचार्य आनंदवर्धन का रीति विवेचन। आचार्य आनंदवर्धन का क्या कहना है? आचार्य आनंदवर्धन ने भी रीति पर विचार किया है और रीति को संघटना का नाम दिया है। इन्होंने एक नया नाम दिया संघटना, पद संघटना नहीं, खाली संघटना नाम दिया। और इसे समाज से संबद्ध मानकर उनका कहना था कि यह रीति क्या है, एक संघटना है और यह किससे संबंधित है, समाज से संबंधित है। और इसके इन्होंने तीन रूप बताए, असमासा जिसमें समास ही ना हो, अल्प समासा थोड़ा सा समास हो, और दीर्घ समासा बहुत ज़्यादा समास हो। उनके अनुसार संघटना का क्या काम है, संघटना अथवा रीति, इन्होंने संघटना नाम दिया है। संघटना का कार्य है गुणों के आश्रित रहकर रस को व्यक्त करना। मतलब जो संघटना है यह गुणों के ऊपर आश्रित रहेगा, उन पर आधारित रहेगा, और यह क्या करेगा, रस को अभिव्यक्ति प्रदान करेगा, है ना। तो ये इनका कहना है। तो बहुत आसान है, धीरे धीरे आप समझते जाइए, टेक्निकल टाइप का है, लेकिन एक बार आप पढ़ेंगे दोबारा तो आपको पूरी तरह से समझ में आ जाएगा।
उपर्युक्त विवेचन के आधार पर कहा जा सकता है कि अन्य आचार्यों ने आचार्य वामन के रीति सिद्धांत को पूर्णतः स्वीकार तो नहीं किया है, पर वे उसकी नितांत उपेक्षा भी नहीं कर सके। रीति भले ही काव्य का अनिवार्य तत्व न हो, पर उसका महत्व किसी न किसी रूप में अवश्य है। तब आप समझ गए होंगे कि अन्य विद्वानों ने उसकी पूरी तरह से उपेक्षा नहीं कर पाए, भले उन्होंने अस्वीकार कर दिया, लेकिन नाम बदलकर नए तरीके से उन्होंने उसको स्वीकार तो जरूर किया है। तो इस प्रकार रीति सिद्धांत का महत्व किसी न किसी रूप में अवश्य है हमारे लिए। अब अंत में आपको लिखना है निष्कर्ष। निष्कर्ष में हमको लिखना है कि रीति सिद्धांत का महत्व क्या है, रीति का महत्व क्या है। परीक्षा में हमेशा आपको प्रस्तावना, इंट्रोडक्शन में हमेशा बोलता हूँ, प्रस्तावना शब्द लिखने की जरूरत नहीं है, लेकिन इंट्रोडक्शन आपको इंट्रोड्यूस कराना पड़ता है टॉपिक को, और बाद में आपने जो भी लिखा उसके निष्कर्ष के रूप में आपको लिखना पड़ता है। तो अभी हमने जो भी पढ़ा उसके निष्कर्ष के रूप में हम क्या कह सकते हैं, यह जो रीति संप्रदाय है यह अलंकार संप्रदाय की अपेक्षा रीति संप्रदाय अधिक विकसित संप्रदाय है, यह उससे ज़्यादा एडवांस संप्रदाय है, क्योंकि इसमें काव्य के सभी तत्व आ जाते हैं। दूसरा, काव्य का मूल रूप क्या है, इसका इस संप्रदाय में अधिक तार्किकता से किया गया, इसका जो विवेचन है, है ना, इसका विवेचन, काव्य का मूल रूप क्या है, इसका विवेचन, ये विवेचन शब्द छूट गया है। काव्य का मूल रूप क्या है, इसका विवेचन इस संप्रदाय में अधिक तार्किकता से किया गया है, लॉजिकली किया गया है। तीसरा है, आचार्य वामन ने रीति संप्रदाय के अंतर्गत गुणों के विवेचन द्वारा उनका अलंकार से पार्थक्य दिखाया है। इस प्रकार एक महत्वपूर्ण सिद्धांत का प्रतिपादन किया है। इस प्रकार आचार्य वामन ने रीति संप्रदाय के अंदर गुणों पर विस्तार से विचार विमर्श किया है और यह दिखाया है कि जो काव्य गुण होते हैं वे अलंकार से पूरी तरह से अलग होते हैं, भिन्न होते हैं। तो यह भी एक इस सिद्धांत का महत्वपूर्ण योगदान है कि जो गुण होते हैं, जो काव्य गुण होते हैं, वे अलंकार से पूरी तरह से पृथक होते हैं, भिन्न होते हैं, अलग होते हैं। चौथा है, अलंकार संप्रदाय की अपेक्षा इस संप्रदाय के आलोचकों की दृष्टि गहरी तथा पैनी है। मतलब इस संप्रदाय के जो आलोचक हैं उन्होंने बहुत गहराई से जाकर इसका विवेचन किया है, इस पर विचार विमर्श किया है, इसकी आलोचना की है। तो अलंकार संप्रदाय के जो आलोचक हैं उसकी तुलना में इस संप्रदाय के जो आलोचक हैं वे ज़्यादा बुद्धिजीवी हैं और इनकी दृष्टि बहुत गहरी है। आचार्य भामह आदि अलंकारवादी आचार्य रस को काव्य में बहिरंग साधन मानते हैं, जबकि आचार्य वामन ने रीति विवेचन के द्वारा रस को काव्य के अंतरंग धर्मों में गिना और इस प्रकार रस की महत्ता स्पष्ट की। आचार्य भामह का यह कहना है कि रस काव्य का बहिरंग तत्व है, बाहरी तत्व है, उसका होना जरूरी नहीं है, वह काव्य की आत्मा नहीं है, क्योंकि वे अलंकारवादी आचार्य थे और इस प्रकार वे रस को ज़्यादा महत्व नहीं देते थे। वे बोलते थे कि ये बाहरी तत्व है, इसका रहना नहीं रहना बराबर है। लेकिन आचार्य वामन ने क्या किया, रीति संप्रदाय के द्वारा उन्होंने रस सिद्धांत को ही महत्व प्रदान किया और उसे काव्य के आंतरिक तत्वों में शामिल किया और उसे महत्व प्रदान किया और इस प्रकार उन्होंने रस की महत्ता स्पष्ट की।
आचार्य वामन रस को कांति नामक अर्थगत गुण के अंतर्गत मानते हैं। आचार्य वामन क्या कहते हैं? रस कहाँ पर विद्यमान होता है? कांति नामक अर्थगत जो गुण होता है, कांति नाम का जो गुण होता है, उसी के अंदर रस विद्यमान होता है और यह अर्थगत गुण है। अब पाश्चात्य समीक्षा शास्त्र में, वेस्टर्न क्रिटिसिज्म में, पाश्चात्य काव्य शास्त्र में रीति को शैली कहा गया है, स्टाइल कहा गया है और इसे काव्य के चार तत्वों में से एक माना गया है। तो इस शैली को, इस शैली तत्व को वे लेखक के व्यक्तित्व से संबंधित मानते हैं। मतलब जो लेखक का जो व्यक्तित्व होता है वही उसकी शैली होती है, है ना। Style is the man, style is the man, मतलब लेखक की जो शैली होती है वह उसके व्यक्तित्व को परिलक्षित करती है। जैसा उसका व्यक्तित्व होगा वैसी उस लेखक की शैली होगी। और इस तरह वे काव्य के जो चार अनिवार्य तत्व हैं उसमें शैली को, स्टाइल को पाश्चात्य काव्यशास्त्र के अंतर्गत, पाश्चात्य समीक्षा शास्त्र के अंतर्गत, पाश्चात्य आलोचना के अंतर्गत, वेस्टर्न क्रिटिसिज्म के अंतर्गत शामिल किया गया है शैली अथवा स्टाइल को। और इसलिए ये हमारा जो सिद्धांत है आचार्य वामन का रीति सिद्धांत भी इसी के लगभग अनुकूल सिद्धांत है और इसे हम महत्वपूर्ण कह सकते हैं। उक्त विवेचन के आधार पर यह कहा जा सकता है कि भले ही रीति को काव्य का सर्वप्रमुख तत्व या प्राण तत्व न माना जाए, किंतु रीति संप्रदाय का काव्यशास्त्र में महत्वपूर्ण योगदान है। तो भले ही हम यह कहना सही उचित नहीं होगा कि जो रीति है वह काव्य की आत्मा है, क्योंकि यह शैली है या स्टाइल है, लेखक या कवि की स्टाइल अथवा शैली है जिसे हम रीति कहते हैं भारतीय काव्यशास्त्र में। तो भले ही हम इसे किसी काव्य की आत्मा नहीं कह सकते, उसका प्राण तत्व नहीं मान सकते, लेकिन इसके बावजूद भी रीति शास्त्र का काव्य के संप्रदाय में, भारतीय काव्यशास्त्र में अत्यंत महत्वपूर्ण योगदान है। तो इस प्रकार आप लोगों ने इसे भलीभांति समझ लिया होगा। और इस आर्टिकल को यदि आप पढ़ना चाहते हैं तो कुछ ही दिनों में यह मेरी वेबसाइट पर उपलब्ध रहेगी। इसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। आप सबको बहुत बहुत धन्यवाद। और यदि अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ ही बेल आइकन को दबाना ना भूलें ताकि मेरे प्रत्येक वीडियो के अपडेट्स आपको मिलते रहें। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।